Welcome you again in this Sachchidanand learning channel. आइए इस वीडियो में हम लोग कक्षा बारहवीं के जो पहला चैप्टर है विस्तार सप्लीमेंट्री का The Third Level, इसके short questions answer को हम लोग चेक करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि यूपी बोर्ड एग्जाम में दो शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा आठ नंबर का, और जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आइए आपके चैप्टर का पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। The Third Level चैप्टर का पहला क्वेश्चन क्या दिया है, What was the third level, where was it situated, यानी तीसरा तल क्या था और यह कहाँ पर स्थित था। इसके आंसर को आइए चेक करते हैं। The third level was the subway which moves faster than the bus. जो तृतीय तल की बात हो रही है, यह एक सबवे था, यानी एक उपमार्ग था जो कि बस से भी तीव्र गति से चलता था। And it was also a medium of escape from for Charlie, और चार्ली के लिए तो वहाँ से भाग जाने का एक मीडियम था, माध्यम था। और, और यह कहाँ स्थित था, it was situated at Grand Central Station, यह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर स्थित था। और दूसरा क्वेश्चन आइए चेक करते हैं, हु वाज ए साइकियाट्रिस्ट, यानी मनोचिकित्सक। साइकियाट्रिस्ट माने होता मनोचिकित्सक। मनोचिकित्सक कौन था और what did he say about the third level, उसने तीसरे तल के बारे में अपने जो फ्रेंड उसका था चार्ली, उसको क्या बताया। देखें, Psychiatrist was a friend of Charlie, psychiatrist जो था वह चार्ली का दोस्त था। He told about the third level that the modern world is full of insecurity. देखिए, जो मनोचिकित्सक था वो अपने दोस्त चार्ली को बताया था कि देखो तुम स्वप्न देख रहे हो, हकीकत में तीसरा तल होता नहीं। उसने ये बताया कि जो आज का युग है, आज का जो वर्ल्ड है, यह जो है फुल ऑफ इनसिक्योरिटी और उस असुरक्षा से भरा हुआ है। यहाँ पर फियर है, डर है, वरी है, चिंता है, and all the rest of it, और भी चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं। And he just wants to escape it, और वह इससे बचना चाहता है। आइए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखें जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। What about his grandfather did Charlie tell to his friend, तो जो चार्ली था अपने दोस्त को अपने दादाजी के बारे में क्या चीज़ें बताया। तो आंसर चेक करें, Charlie told his friend about his grandfather that his grandfather did not need any refuge from reality. माने उसने बताया कि हमारे दादाजी को वास्तविकता के बारे में कोई आवश्यकता नहीं थी, उनको जो रियलिटी थी, वास्तविकता था, उससे बचने का उनको कोई ज़रूरत, आवश्यकता नहीं होती थी। Things were pretty nice and peaceful in his days. और उनके समय में, उनके दिनों में जो चीज़ें होती थी, वस्तुएँ होती थी, सुंदर थी, शांतिपूर्वक होती थी। And his grandfather started his collection. और उनके जो दादाजी थे, वो जो कलेक्शन था, जो स्टाम्प कलेक्शन का कार्य होता था, उसको प्रारंभ किए थे। It was a nice collection for his. और स्टाम्प कलेक्शन, टिकट का जो कलेक्शन करते थे, उनके लिए अच्छा था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ चेक करें। How did Charlie enter in the third level? तीसरे तल में आखिरकार चार्ली कैसे प्रवेश किया? देखें, Charlie turned into Grand Central Station, पहले ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की तरफ मुड़ा, and went down the steps to the first level, और फिर जो है प्रथम तल की तरफ कदम रखा। और इसके बाद he was lost in a corridor, फिर वहाँ पर कॉरिडोर के मध्य में वो छिप जाता, अर्थात ये कहें तो गलियारे जो थे, कॉरिडोर थे, उसमें वो खो खो गया। Then he was he walked another flight to the second level, फिर इसके बाद सेकेंड लेवल की तरफ बढ़ा। And then he ducked into arched door doorway, इसके बाद फिर आगे वह अर्धचक्राकार दरवाजे से होता हुआ हेडिंग फॉर द सबवे, उपमार्ग की तरफ अग्रसरित होता है। Thus he entered into the third level, इस तरह से उसे लगता था कि अब वह तीसरे तल पर आ गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव चेक करेंगे। देखिए, why did Charlie why did Charlie think that Grand Central was growing like a tree, pushing out new corridors and staircases like roots? Charlie ने ये क्यों सोचा कि ग्रैंड सेंट्रल एक पेड़ की तरह बढ़ रहा था और इसमें से न्यू कॉरिडोर माने नए नए गलियारे और स्टेयर केसेस माने सीढ़ियों को जो है जड़ की तरह बढ़ते हुए ऐसा वो देखा, ऐसा वो थिंक किया, थाट किया कि ये जो सेंट्रल ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है, यहाँ पर कॉरिडोर, नए नए कॉरिडोर बढ़ रहे हैं और सीढ़ियाँ आगे की तरफ आती जा रही हैं, जैसे कि कोई पेड़ की शाखाएं होती है, डालियाँ होती हैं। आंसर चेक करेंगे। देखिए, चार्ली को ऐसा लग रहा था उस वक्त, वो तो तीसरे तल की तलाश में था। Charlie thought that Grand Central was growing like a tree, उसको लगा, यही सोचा कि यह ट्री एक पेड़ की तरह आगे की तरफ सब बढ़ते जा रहे हैं, जैसे जैसे मैं आगे जा रहा हूँ ये नए नए मिलते जा रहे हैं। Tree pushing out new corridors and staircases, नए नए ये जो कॉरिडोर हैं और ये स्टेयर केसेस सीढ़ियाँ हैं, ये आती जा रही हैं। लाइक रूट्स, पेड़ पौधों की जड़ों की तरह बढ़ती जा रही हैं। Because it was making a new ways under the city and it pushed out new corridors and tunnels like roots of tree, क्योंकि आगे जैसे जैसे वो बढ़ता जा रहा था, नए नए रास्ते, नए नए ये शहर की तरफ ये आगे उसके आगे जस्ट एक के बाद एक गलियारा मिलते जा रहे थे, कॉरिडोर और टनल्स माने सुरंग, like roots of tree, जैसे पेड़ पौधों की जड़ें होती हैं उस तरह से सुरंगें भी उसको मिल रही थी। क्वेश्चन नंबर देखिए सिक्स चेक करेंगे। What did Charlie find when enter the third level? जब तीसरे तल में आखिर प्रवेश किया तो वह क्या चीज़ें पाता है, उसे वहाँ पर क्या चीज़ें मिली तीसरे तल पर। देखें, when Charlie entered the third level, जब तीसरी तल में प्रवेश किया तो he found that there were open flame gas lights, तो वहाँ पर उसने कुछ जलती हुई कुछ गैस लाइटें पाया, बत्तियाँ पाया, वो भी आग की, आग की बनी हुई जो धधकती हुई बत्तियाँ थी उसको मिली। There were brass spittoons on the floor, और वहाँ पर थूकदान भी मिले थे फ्लोर पर, वो पीतल के बने हुए। And he saw that everyone in the station, in the station was dressed like eighteen nineteen something, और उसे लगा कि स्टेशन पर हर कोई नए नए कपड़े पहने हुए, जैसे कि उनकी उम्र लगभग अट्ठारह और उन्नीस से लेकर के कुछ ऐसे ही था लोगों का। और आगे क्या बता रहा है कि Charlie saw glimpse of a locomotive also there, और वहाँ पर कुछ जो चालित यंत्र थे इंजनों को की भी झलक उसने पाई थी कॉरिडोर में तीसरे तल पर। क्वेश्चन नंबर देखिए seventh, what did Charlie do to make sure that he was on the third level? तो यहाँ पर पूछ रहा है यह जो है विश्वस्त होने के लिए, अपने आप को श्योर करने के लिए कि वह तीसरे तल पर, तल पर स्थित था, इसके लिए उसने क्या किया, व्हाट डिड. तो देखिए to make sure Charlie was on the third level, ये विश्वस्त होने के लिए कोई तीसरे तल पर था। Went to a newspaper boy and glanced at the stack of a paper at his feet, तो वहाँ एक समाचार जो न्यूज़पेपर बेचने वाला लड़का था वहाँ पर उसके पास जाता है और उसके पैरों के नीचे जो तमाम अखबारें पड़ी थी, पेपर्स पड़े थे, उस पर निगाहें डालता है और फिर it was the World and the World has not been published for years. और जो समाचार पत्र पर उसकी दृष्टि पड़ी थी वह एक सांसारिक समाचार पत्र था और वर्ल्ड पेपर था और वह काफ़ी वर्षों से प्रकाशित नहीं हो रही थी और ऐसी चीज़ें जो है तीसरे तल पर ही होती हैं, ऐसा उसे पहले से अवगत था। और आगे फिर देख रिया कि he turn towards the ticket windows knowing that there on the third level at Grand Central Station. फिर वहाँ पर ग्रैंड, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का पता लगाने के लिए वह उस खिड़की के पास जाता है जहाँ पर कि टिकट मिल रहे थे। क्वेश्चन नंबर एट्थ आइए चेक करते हैं कि what information about Galesburg Illinois is given in the text. तो यहाँ पर गेल्सबर्ग इलिनोइस के बारे में क्या जानकारी दी गई है इस टेक्स्ट में, इस अध्याय में, इसका आंसर चेक करते हैं। Galesburg Illinois is a wonderful town still with big frame houses Huge lawns and tremendous trees. ये बता रहा है कि गेल्सबर्ग इलिनॉइस जो था एक बहुत ही अद्भुत टाउन था, शहर था, जहाँ पर बड़े-बड़े ये भवन थे, फ्रेम हाउसेस थे, ह्यूज लॉन्स थे, बड़े-बड़े विशाल मैदान थे, ट्रमेंडस ट्री और विशालकाय वृक्ष थे, whose branches meet overhead and roofs the streets, गलियों में छतों के ऊपर ये जो उसकी शाखाएँ थी आई छाई हुई थी। People sat out on their lawns, और उन हरे घासों पर लोग बैठे हुए थे। पुरुष कुछ smoking cigars and talking quietly, माने धूम्रपान करते हुए शांतिपूर्वक बातें कर रहे थे यहाँ पर। और क्वेश्चन नंबर नाइन चेक करेंगे, What happened with Charlie at the ticket window. तो टिकट विंडो जो जहाँ पर टिकट मिलता था उस खिड़की पर क्या हुआ था चार्ली के साथ? कि Charlie turned towards the ticket windows and wanted to ticket for Galesburg. तो गेल्सबर्ग जाने के लिए दो टिकट की उसको ज़रूरत थी, वहाँ पर गया और Charlie paid the current note which was different, और आज का नोट प्रस्तुत किया था जो कि थोड़ा सा अलग था, वर्तमान नोट दिया था वहाँ पर टिकट खरीदने के लिए क्लर्क को। द क्लर्क बिकम एंग्री, क्रोधित हो गया था जो क्लर्क था वो क्रोधित हो गया उसके इस पैसे को देख करके। Charlie turned away and got out fast, और वहाँ से डर करके कहीं हम पुलिस के गिरफ्त में ना आ जाए वहाँ से भाग पड़ता है जो चार्ली था। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखें, did Charlie find did Charlie find the corridor at Grand Central Station again? क्या चार्ली को ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर गलियारा जो है दोबारा मिला? Why or why not, और यदि मिला तो क्यों अथवा क्यों नहीं। इसके आंसर को आइए चेक करते हैं। देखिए, Charlie did not find the corridor at Grand Central Station again that leads to the third level. तो उसको दोबारा फिर फिर जो नए नए कॉरिडोर्स थे वहाँ पर वो नहीं मिल पाए, नए गलियारे नहीं मिल पाए जो कि तीसरे तल की तरफ लेकर के जाते हैं। ही ट्राइड मच, बहुत कोशिश किया, ट्राइड मच बट अनसक्सेसफुली, असफल रहा। He went back to his stamp, अपने उस स्टाम्प कलेक्शन की तरफ वापस आया। But now he every weekend looks that the third level is still there. तो हर सप्ताह में वह जाता है और तलाश करता है कि शायद तीसरा तल अब मिल जाए, अब मिल जाए। तो क्वेश्चन नंबर अलेवन चेक करेंगे, Who was Sam Weiner? Sam Weiner कौन था? Where was he disappeared and why? और वो फिर कहाँ गायब हो गया और ऐसा क्यों? देखिए, Sam Weiner was the friend of Charlie, Charlie का दोस्त था। And nobody knew where Sam Weiner disappeared, कोई जानता नहीं अब तक कि कहाँ पर वो गायब हो गया। But Charlie suspected because Sam was a city boy, कि चार्ली को थोड़ा सा शंका था कि वह एक शहर का लड़का है। And he used to tell him about Galesburg, और प्रायः जो है वह उसको बताता रहता है चार्ली को कि गेल्सबर्ग उसको काफ़ी चाहत होती है। हो सकता है कि गेल्सबर्ग स्थान पर ही कहीं वह गुम हो गया हो, क्योंकि उसी के बारे में प्रायः बातें किया करता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखेंगे, What was stamp collection? Stamp collection क्या था? How was it related to Charlie से कैसे संबंधित था? देखिए, stamp collection was a temporary refuge from reality, वास्तविकता से एक बचना था यह। Stamp collection was related to Charlie, Charlie से संबंधित था। Because his grandfather started collection for him, क्योंकि उसके दादा भी यही काम करते थे पहले, उसके लिए कलेक्शन का काम करते थे, टिकट कलेक्ट करते थे। It was a nice collection for him, और उनके लिए यह कलेक्शन करना, स्टाम्प बटोरना, कलेक्ट करना, ये अच्छा लगता था, अच्छा था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन चेक करें, What did Sam write in his letter to Charlie? तो एक पत्र लिखा था सैम ने अपने दोस्त चार्ली को, और वह चीज़ क्या लिखा था उस पत्र में अपने चार्ली के लिए, आंसर चेक करेंगे। Sam wrote in his letter to Charlie that he was living on the third level now. अपने दोस्त चार्ली को यही बताया सैम ने अपने लेटर में कि देखिए अभी मैं इस वक्त तीसरे तल पर हूँ। He had also said Charlie and his wife Lucia to keep looking for the third level. और उस पत्र में लिखा था कि मैं तो तीसरे तल पर ही हूँ और तुम भी जहाँ भी हो तीसरे तल का तुम और तुम्हारी जो पत्नी लूसिया है खोज जारी रखें तीसरे तल का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन चेक करें। देखिए, Why did Sam Sam buy old currency of eight hundred dollars? जो आठ सौ ओल्ड करेंसी नोट्स थे वो क्यों खरीदा, और what did he do with it, और फिर इससे वो क्या किया। देखिए, Sam bought eight hundred dollars worth old style currency, जो कि पुरानी ढंग की नोटें थी, करेंसी थे, because he wanted to set up his new business, क्योंकि नया धंधा प्रारंभ करना चाहता था, स्थापित करना चाहता था। And he could not certainly go back to his old business, उसका जो प्राचीन कार्य व्यवसाय था उसकी तरफ वापस नहीं जाना चाहता था। So he decided to do a nice little hay, और वो सोचता था कि कोई मैं नया काम करूं, थोड़ा बहुत ये भूसा का काम, पशुओं के चारे का और अनाज इत्यादि का बिजनेस मैं प्रारंभ कर दूं। So thanks.